Hello students and welcome to Ram Roop Sharma YouTube channel. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यार जो आपका इस बार का यानी कि 2021 का बोर्ड एग्जामिनेशन होने वाला है उसमें Passing Criteria क्या रहेगा। Passing Criteria जनरली चेंज होता रहता है ईयर बाय ईयर CBSE. हालांकि अभी तक कोई भी लेटेस्ट चेंजेस CBSE ने नहीं दिए हैं, एज सच कोई नोटिस उनका नहीं पब्लिश हुआ है जिसमें कि ये बताया गया हो कि Passing Criteria हमारा बदला हुआ है। यानी कि अगर अभी तक कोई भी लेटेस्ट नोटिस नहीं आया है तो मेरी जो एक्सपेक्टेशन है वो यही रहेगी कि जो लास्ट ईयर्स में हमारा Passing Criteria होता था वही इस साल भी फॉलो होगा। तो पहले हम जान लेते हैं तो लास्ट ईयर क्या Passing Criteria था, और फिर हम ये सब करने के बाद जानेंगे कि आज क्या एक्सपेक्टेड है कि Passing Criteria में कन्वर्जन आए, थोड़े चेंजेस आए, क्या वो रिवर्स हो जाए जैसे पुराने टाइम पे हुआ करता था। हालांकि पहले हम क्लास टेंथ का Passing Criteria देखते हैं। सपोज आप साइंस का पेपर देते हो तो साइंस का पेपर आपका 80 मार्क्स का थ्योरी होता है और आपका इंटरनल होता है 20 मार्क्स का। मान लीजिए आप 80 मार्क्स वाले में सपोज आप लेके आए 22 नंबर, ठीक है ना, और 20 मार्क्स में आप लेके आए 10 मार्क्स, ठीक है ना। तो ऑब्वियस सी बात है आपको क्लियरली दिख रहा है कि यहां पर 80 में से पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए, जल्दी बताइए। मेरे ख्याल से 27 पॉइंट समथिंग चाहिए। तो आप थ्योरी में यहां पर फेल हो रहे हो, इंटरनल में आप पास हो रहे हो। तो क्लास टेंथ वाले बच्चों को ध्यान रखना है, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए। पहले मैं टेंथ का डिस्कस कर लेता हूं। क्लास टेंथ वाले बच्चों को ध्यान रखना है, 20 और 10 का आप टोटल कर लीजिए, आपके बन रहे हैं 32 आउट ऑफ 100। तो इसका मतलब आप यहां पर फेल डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। 100 में से आपको टोटल 100 में से टोटल आपको 33 बनाने हैं, बस ये टारगेट है आपका। एक और एग्जांपल लेता हूं, सपोज आप मैथ्स में हो, यानी कि टेंथ में ये मैटर नहीं करता कि मुझे थियोरेटिकली थ्योरी और इंटरनल दोनों में अलग-अलग इंडिविजुअली पास होना है। टेंथ क्लास में मैटर करता है कि थ्योरी के नंबर प्लस इंटरनल नंबर जब आपके आउट ऑफ 100 काउंट होंगे तो वो आपके 33 या 33 से ज्यादा बनने चाहिए, तो आप उस रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट में पास डिक्लेयर कर दिए जाओगे। जी हाँ, जबकि क्लास ट्वेल्थ में इसका एग्जैक्टली ऑपोजिट होता है। क्लास ट्वेल्थ का होता है कि थ्योरी में इंडिविजुअली पास होना है, प्रैक्टिकल में इंडिविजुअली पास होना है, तब आप टोटल में पास डिक्लेयर करे जाओगे। वहां ऐसा स्कीम नहीं है। दोबारा बता रहा हूं, क्लास टेंथ वाले बच्चों को इंडिविजुअली पास नहीं होना है, theoretically plus internally is equals to 100, यानी कि 100 में से आपको 33 या 33 से ज्यादा नंबर लाने हैं तो आप पास डिक्लेयर कर दिए जाओगे। कुछ बच्चे मन को मन में सवाल होता है, सर सपोर्ट सपोज हम 25 नंबर ले आए 80 में से, यहां हम फेल है, यस सर।
अच्छा सपोज सर यहां पर हम 15 नंबर ले आए 20 में से, यहां हम पास हैं, तो टोटल में क्या होगा? 25 और 15 को प्लस कर लीजिए, which will, which will be going to be 40 out of 100, यानी कि 100 में से 40 नंबर। और यदि आप सौ, 100 में से 40 नंबर ला रहे हो, क्या ये 33 से ज्यादा नंबर है? ऑब्वियसली यस, तो आप पास डिक्लेयर कर दिए जाओगे। अच्छा एक और एग्जांपल लेते हैं, लास्ट एग्जांपल। सर सपोज मैं इसमें तो पास हो रहा हूं, 38 नंबर है मेरे, ठीक है ना, पर मैं प्रैक्टिकल में फेल हो रहा हूं। हालांकि इंटरनल में फेल जनरली बच्चे होते नहीं है, बट आप सपोज फॉर एग्जांपल आपके 5 नंबर रह गए, मतलब बहुत ही रेयर होता है, बट फिर भी मैंने कहा है कि समझाने के लिए ले लेते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं। 38 और 5 को आप एड अप करिए तो कितना बनेगा, 43 आउट ऑफ 100, तो आप तब भी पास डिक्लेयर कर दिए जाओगे। यानी कि क्लास टेंथ में मैटर आपका क्या करता है, क्लास टेंथ में मैटर करता है कि आपको टोटल, टोटल जो ये टोटल है ना, टोटल में 100 में से 33 या 33 प्लस लाने हैं। आप थ्योरी में फेल हो रहे हैं इंडिविजुअली या थ्योरी में पास हो रहे हैं, इंटरनल में फेल हो रहे हैं, उसका असर आपके टोटल पे नहीं पड़ता है पास फेल पर। मेन आपका टोटल मार्क्स स्कोर कैलकुलेट करा जाता है कि भैया थ्योरी में इसके इतने नंबर आए हैं, प्रैक्टिकल में या फिर इंटरनल में इतने नंबर आए हैं, then we need to calculate और कंबाइन दीज टू स्कोर्स, और उसके बाद जो आपका एक सिंगल स्कोर निकल कर आता है out of 100, that will be checked as if you are fail और पास, उसको चेक करा जाएगा कि आप पास हैं या फेल हैं। ये क्लास टेंथ का passing criteria है, आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, इससे अलग कुछ भी नहीं है। अभी तक कोई भी नोटिस नहीं आया है, तो डेफिनेटली 101% यही passing criteria फॉलो होने वाला है। तो अब हम देख लेते हैं क्लास ट्वेल्थ का passing criteria. क्लास ट्वेल्थ का passing criteria क्या रहेगा, ठीक है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ गुड। तो क्लास ट्वेल्थ का passing criteria, सपोज आप फिजिक्स पढ़ रहे हो और एक तरफ मैथ्स पढ़ रहे हो। फिजिक्स में आपका 70 मार्क्स का थ्योरी होता है, सपोज उसमें आप 18 नंबर ला पाए और प्रैक्टिकल में सर हमने 28 नंबर फोड़ दिए 30 में से। सर टोटल, सर इसमें इंडिविजुअली थ्योरी में फेल हो रहा था, प्रैक्टिकल में पास हो रहा था। 28 और 18 कितने मार्क्स हो जाएंगे आपके, 46 आउट ऑफ 100। पर यहां पर टेंथ, अच्छा अगर यही हम टेंथ में होते तो पास डिक्लेयर हो जाते, पर क्योंकि ये ट्वेल्थ है तो आपको फेल डिक्लेयर करा जाएगा। यहां पर आपको यहां भी पास होना पड़ेगा, यहां भी पास होना पड़ेगा, तब आपको टोटल में पास कहलाई दिए जाएंगे। समझ आ रहा है? इसका मतलब मैथ्स में अगर आपका 80 मार्क्स का पेपर होता है, वहां 40 लाते हो पास हो, आप 20 में से 15 लाते हो आप पास हो, यानी कि 55 आउट ऑफ 100 आते हैं तो आपको पास डिक्लेयर कर दिया जाएगा। यानी कि क्लास ट्वेल्थ में आपको पास तभी डिक्लेयर करा जाएगा जब आप theory as well as practical दोनों में इंडिविजुअली इंडिविजुअली आप अच्छा स्कोर करते हो तो, यानी कि पासिंग मार्क्स गेन करते हो, यानी कि जितना भी है 70 या 80 उसका 33% आप स्कोर निकाल लीजिए, आपको उससे ज्यादा लाने होंगे। तो ये Passing Criteria था। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। सब्सक्राइब मार देना यार, आपके लिए बहुत वीडियोस ऐसी मैं लाने वाला हूँ, राम सर लाने वाले हैं। सब्सक्राइब नहीं मारोगे तो बहुत दिक्कत आएगा भाई, ठीक है ना। हम चाहते हैं इस साल हम आपके लिए पूरा डिवोटी बन जाएं, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट 100% आपको कंटेंट अवेलेबल करवाएं। वन शॉट समरी भी मैं वीडियोस प्रिपेयर हो रही है आपकी chapter wise, subject wise for class 10th as well as class 12th। आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करना है इस वीडियो को। Thank you very much and bye bye.